वहीं मध्य प्रदेश Congress प्रदेश प्रभारी मुकुल वासनिक ने इस बैठक के बाद एक बयान दिया। मुकुल वासनिक ने कहा कि सदस्यता अभियान के जरिए हमें लोगों तक पहुंचना है। सदस्यता अभियान को डिजिटल बनाने के लिए हम प्रयासरत हैं। मंडलम सेक्टर पर नियुक्ति न करने वाले जिलाध्यक्षों पर मुकुल वासनिक ने नाराजगी भी जताई। उन्होंने कहा कि 25 फरवरी तक नियुक्तियां कर दें।
भोपाल में जिलाध्यक्षों के साथ बैठक हुई है। प्रदेश प्रभारी मुकुल वासनिक जी हमारे साथ हैं। सर, एक बहुत बड़ी बैठक, अहम बैठक हुई, क्या कुछ बातचीत हुई?
देखिए, आप अच्छे से जानते हैं कि आज की बैठक का प्रमुख उद्देश्य ये Congress की सदस्यता अभियान को और आगे किस तरह से चलाना है, उस पर राय मशविरा करने के लिए सभी जिला Congress के अध्यक्षों को और कुछ वरिष्ठ Congress के नेताओं को यहाँ पर बुलाया गया था। उसी संदर्भ में विस्तार से चर्चा हुई। हमारी मेंबरशिप में डिजिटल मेंबरशिप भी कैसे आगे चलाना है उस पर मार्गदर्शन करने के लिए कुछ हमारे साथी अखिल भारतीय Congress कमेटी से आए, उन्होंने भी बात करी।
सर, सदस्यता अभियान को लेकर क्या टारगेट रखा है, कितने लोगों को जोड़ना है, या जिस तरीके से आप Congress कहती है कि हमारा जो मुकाबला है बीजेपी के संगठन से है, तो संगठन को मजबूत करने के लिए डिजिटल कितना फायदेमंद होगा Congress के लिए?
देखो, हमारे ये पूरे अभियान में सदस्यता बनाने के साथ-साथ ये भी ज़रूरी होगा कि हम लोगों तक के पहुँचे, उनसे बात करें, वैचारिक हम आदान प्रदान करें, हमारी बातों को उन्हें और बेहतर ढंग से समझाएं। वैचारिक तौर पर, सिर्फ शारीरिक तौर से नहीं कि हम कागज़ों पर हम सदस्य बना लिए, लेकिन वैचारिक तौर पर हमारे विचारों के साथ उन्हें जोड़ने का हम प्रयास करेंगे। तो आंकड़े ये महत्व नहीं रखते, लेकिन दूर-दूर तक के लोगों तक के हम पहुंचने का काम करेंगे।
सर, कहीं ना कहीं मंडलम सेक्टर में नियुक्ति नहीं, उसको लेकर भी नाराजगी जताई है सर।
उस संदर्भ में भी बातचीत हुई। जो स्थिति आज मंडल सेक्टर को लेकर है उस पर भी उस पर भी जिला Congress कमेटी के अध्यक्षों ने अपनी बात कही। प्रदेश Congress कमेटी के हमारे साथियों ने भी उसके संदर्भ में जानकारी रखी। जहां पर इस संदर्भ में नियुक्तियां नहीं हुई उसे भी शीघ्र करने का फैसला है।
तो बिल्कुल साफ तौर पर संगठन को किस तरीके से मजबूत करना है, खासतौर से सदस्यता को डिजिटलाइजेशन करना है, और इसके अलावा जिस तरीके से जो बूथ और सेक्टर पर नियुक्तियां नहीं हुई हैं वो भी 25 तारीख तक हो जाएं, नहीं तो उसके बाद पार्टी कार्रवाई करेगी। भारत बुंदेला के साथ सूरज शर्मा, Bansal News, भोपाल।